जैसे कि मैंने आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था कि भाई spotting the error शुरू होने वाली हैं। ये प्रीवियस ईयर बेस्ड हैं, लगभग ये अराउंड हैं आपके <clears throat> अराउंड 128 सेंटेंस हैं, कुछ साल के हैं ये। ये लगभग एक साल, दो, दो, तीन, चार, चार साल, हाँ लगभग चार, पाँच, पाँच छः साल के हैं ये, ठीक है। और जो चार पाँच साल के बचे हुए हैं वो फिर दूसरे उसमें हो जाएंगे, ठीक है। तो आज से हम प्रीवियस ईयर के पेपर जो है <clears throat> वो कर रहे हैं spotting the errors. हाँ भाई, spotting the errors कहते हैं फाइंड आउट the errors. ये होती क्या है, एक सेंटेंस लिखा होगा आपके सामने, उसे part A, part B, part C, part D. Part जो डी होता है उसमें नो एरर लिखा होता है, ठीक है, पास नो एरर लिखा होता है। तो अब अगर पार्ट ए में गलती है तो ए लिख देंगे, बी में गलती है तो बी, सी और ये डी। तो इसमें केवल हमें ये बताना होता है इस पार्ट में गलती है, उसको हल नहीं करना। लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, किस पार्ट में गलती है वो तो बताएंगे ही बताएंगे, इसके साथ ये भी बताएंगे कि इसका सॉल्यूशन, इसका इम्प्रूवमेंट क्या होगा। डबल काम करेंगे। देखो ये बताना आसान है इस पार्ट में गलती है, हालांकि रूल बेस होते हैं, इस पार्ट में इसको इम्प्रूव भी करना है, ठीक है। तो करते हैं पहला सेंटेंस। फर्स्ट सेंटेंस आपके सामने है ही है, आपके पास नोट्स हैं ही हैं, आप देख सकते हैं। First sentence, I am told, I am told. तो पहला सेंटेंस लिखा है I am told, यहां लिखा है I am told. ये पार्ट ए बना दिया, ठीक। फिर लिखा है जोहन, एक लिख देता हूं पूरा, जोहन is ill, ये पार्ट बी बना दिया, पार्ट बी हो गया। फिर लिखा है सिंस मंडे, ये पार्ट सी बना दिया, और यहां पर नो एरर, ये पार्ट डी है। अब आपको देखना है कि गलती कहां पर है। <clears throat> पहली बात, यहां पर प्रेजेंट चल रहा है I am told, तो ठीक है। जब यहां प्रेजेंट होता है तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट के नियम के हिसाब से अगर आपको ध्यान आ रहा हो, ये गलती डायरेक्ट इनडायरेक्ट पर है। यदि यहां पर प्रेजेंट है तो यहां पर भी प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। अगर यहां पास्ट है तो हम यहां पर चेंज कर लेते हैं। एक गलती तो आपको ऐसे समझनी है कि ये प्रेजेंट है तो ये भी प्रेजेंट रहेगा, लेकिन तो यहाँ पर प्रेजेंट है तो यहाँ पर पास्ट नहीं होगा, प्रेजेंट ही रहेगा। लेकिन गलती क्या है, एक गलती तो हो गई डायरेक्ट की, यहाँ पर वाज लिख देते तो गलत है, लेकिन यहाँ पर गलती ये नहीं है। अगर आपको ध्यान आ रहा हो, सिंस या फोर के साथ जब टाइम आता था तो हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस बनाते थे has been have been plus verb में आईएनजी, अगर वर्ब है तो। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर वर्ब तो है नहीं, is going तो है नहीं, नहीं तो हम हैज़ बीन गोइंग लिख देते। तो इसका बस केवल चेंज कर दें हैज़ बीन इल। जब वर्ब ना हो तो उसमें हमें हैज़ बीन तो लिखना ही लिखना है, वर्ब है ही नहीं, वर्ब होती तो आईएनजी लगा देते। मान लीजिए जोहन is playing होता तो हम क्या कर लेते, Johan has been playing since Monday. तो यानी कि सिंस आने से, फोर आने से यहाँ पर आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस देना पड़ेगा, has been have been plus verb में आईएनजी, या past perfect had been plus verb में आईएनजी, या future perfect continuous will have been shall have been plus verb में आईएनजी। लेकिन जब वर्ब नहीं हो तो फिर प्रेजेंट में हैज़ बीन रह जाता है, हैज़ बीन या have been, past में हैड बीन रहता है। लेकिन ध्यान रखना, ये वाली गलती भी ध्यान रखना, ये प्रेजेंट है तो ये प्रेजेंट ही रहेगा। देखो प्रेजेंट ही रहा, अगर आपको ध्यान हो, अगर यहाँ पास्ट होता तो is M R क्या करते थे वाज वर, और हैज़ क्या करते थे हैड बीन, हम यहाँ पर फिर हैड बीन बनाते। क्लियर? तो इस तरीके से देखो टाइम लगेगा, टाइम तो लगेगा चीज़ों में, लेकिन एक बार अगर आपने परफेक्शन को अचीव कर लिया फिर throughout life you will face no problem in grammar. Grammar के अंदर सेंटेंस को देखते ही क्लियर होगा। और मैं आपको बता देता हूं कि बहुत ज़्यादा टिपिकल सेंटेंस नहीं आते आपके पेपर में, लेकिन हमें तैयार रहना है। ठीक है, we need to be prepared कि भाई कैसी भी कंडीशन आ जाए, हर कंडीशन में हमारे पास होना चाहिए। तो मैं हर सेंटेंस को लिख भी रहा हूँ, नोट्स आपके पास हैं, ये आपने कर लिया होगा। तो करेक्शन हो गई पार्ट बी। तो केवल ये कह देना सर पार्ट बी में करेक्शन है, यहाँ पर काम नहीं करेगा, आपको पूरा रूल रिवाइज करना है। और दो, दो तरीके से बता रहा हूँ, एम टोल्ड है, प्रेजेंट है तो प्रेजेंट ही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस, हाँ भाई नेक्स्ट सेंटेंस करते हैं। I shall leave, दूसरा sentence, I shall leave school, मैं स्कूल छोड़ दूंगा, as soon as I shall find a job. इसको भी मैं लिखता हूं, I shall leave, I shall leave school, ये पार्ट ए में आ गया, as soon as, as soon as ये पार्ट बी में आ गया, I shall find, I shall find a job, ये पार्ट सी में आ गया, और ये पार्ट आ गया नो एरर, ये आ गया डी में।
बहुत अच्छा सेंटेंस है, टेंस बेस है, टेंस की प्रॉब्लम आपने की थी, टेंस की प्रॉब्लम बताता हूं आपको। देखो यहां पर अगर आपको थोड़ा सा ध्यान आ रहा हो, ये भी फ्यूचर, ये भी फ्यूचर, और अक्सर दो फ्यूचर एक साथ नहीं आते। 99.9% केसेस में दो फ्यूचर एक साथ नहीं आते हैं। तो कौन सा फ्यूचर चेंज कर दें, उस फ्यूचर को चेंज करेंगे जिसमें कंजक्शन आती है। कंजक्शन का मतलब कोई वर्ड जो मैंने आपको कंजक्शन बताई थी, एंड होता है, बट होता है, सो होता है, इफ होता है, दैट होता है, ये सब कंजक्शन है। नॉट ओनली बट आल्सो भी कंजक्शन ही है। तो ये जो कंजक्शन होती हैं, जो वर्ड होते हैं जिससे सेंटेंस जुड़े होते हैं, अब इसका कौन सा सेंटेंस लें, एज सुन एज तो कंजक्शन है, इसके बाद वाला, इसके राइट वाला लेते हैं, तो इसके राइट वाला ये बैठेगा। तो यहाँ पर सेल हटा देंगे, आए एक वचन, सॉरी बहुवचन होता है, इसलिए वर्ब में आई, वर्ब में, वर्ब में एस आई एस नहीं आता। अगर एक वचन होता, प्रेजेंट इंडेफिनिट बना रहे हैं, फ्यूचर इंडेफिनिट क्या बनाएंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो I find a job, shall हटा देंगे। शैल क्यों हटा देंगे ये आप समझ गए होंगे, दो फ्यूचर नहीं है। तो आपसे पूछेगा करेक्शन, तो आप कहोगे सर सी में करेक्शन है, लेकिन आपसे पूछे वाई कि सर दो फ्यूचर एक साथ नहीं आते। और ये ध्यान रखना इसके साथ वाला, जैसे मैंने आपको एक सेंटेंस कराया भी था, if I shall work I will pass, तो दो फ्यूचर एक साथ नहीं आते, तो कौन सा फ्यूचर हटाएं, ये वाला हटाएं, ये वाला, तो कंजक्शन के राइट वाला, तो कंजक्शन के लेफ्ट वाला तो ये है, लेकिन राइट वाला चाहिए, आगे वाला चाहिए, तो ये वाला हटाएंगे, तो ये वाला हटाएंगे इफ आई, क्योंकि आई, अगर यहाँ सपोज मैं आई को हटाऊं, यहाँ पर ही लिख देता सपोज, यहाँ पर सपोज मैं शैल की जगह विल लगा दूं, जिससे कंफ्यूजन ना हो। अब अगर मैं यहाँ पर इफ ही लिखूं, तो क्योंकि ही एक वचन है तो फिर विल तो हटेगा हटेगा, तो यहाँ पर एस सी एस आ जाता है, वर्क्स। इस तरीके से हमें काम वो करना होता है, ठीक है। ये इस तरीके टाइम सा लगेगा, दो सेंटेंस में ही हमें पाँच सात मिनट लग गए, लेकिन नॉलेज चाहिए भैया, कंपटीशन डिमांड्स नॉलेज। अगर आप कंपटीशन करना चाहते हैं, क्लियर करना चाहते हैं, तो भैया नॉलेज चाहिए आपको, डेप्थ चाहिए चीज़ों की, insight, I N S I G S T, insight means depth, knowledge, deep knowledge चाहिए, जब भी आप कर पाएंगे और कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। हाँ भाई, थर्ड सेंटेंस, तीसरा सेंटेंस पढ़ें जरा। He is a rich man, पहला पार्ट हो गया, he is a rich man. He is owing, he is owing, O W I N G, तो मैं इसको भी लिख रहा हूं, he is a rich man, part A, he is आउनिंग है, सॉरी ये इसकी स्पेलिंग सही कर लेना। आउन जो वर्ड होता है O W N, O W N I N G I, ठीक है, इसकी स्पेलिंग गलती हो रही है। यहाँ पर पार्ट बी है, आउन जो होता है ओ डब्ल्यू एन, इसका एक मीनिंग पसेस भी होता है और एक मीनिंग हैव भी होता है, रखने के लिए। बी हो गया। और आगे लिखा है a number of buildings, buildings, a number of buildings आना चाहिए, यहाँ पे बिल्डिंग लिखा है, लेकिन ये टाइपिंग एरर हम मान सकते हैं, मेन करेक्शन दूसरी है। तो यहाँ पर जब a number of the number होता है तो ये प्लूरल आता है, बिल्डिंग्स इन बॉम्बे, यहाँ पर इन बॉम्बे। ये हो गया आपका सी पार्ट, और डी पार्ट वही है, नो एरर। पूरे सेंटेंस को मैंने आपको लिख दिया। अगर आपको ध्यान आ रहा हो, कुछ वर्ब्स बताई थी जिसके साथ आईएनजी नहीं आता, उसमें आपको ये बताया था रूल, ये टेंस में आपको कराया था, नहीं भी है। देखो कभी-कभी क्या होता है, दस चीज़ें होती हैं, हमने आपको आठ चीज़ें बता दी, दो जो चीज़ें आती हैं वो जब प्रीवियस ईयर हम पेपर करते हैं तो वो दो चीज़ें आ जाती हैं, तो रहनी तो आप ही कोई भी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर टेंस में एक बात बताई थी, एक वर्ड बताया था आउन, एक बताया था पजेस, एक बताया था बिलोंग, एक बताया था थिंक भी था उसमें, बिलीव भी था, बिलीव भी था, थिंक भी था, हैव भी था। ये जो वर्ब हैं इस तरीके की जो वर्ब होती हैं, और इसमें एक सबसे अच्छा वर्ड नो, ये वाला भी आ गया आपका और ये वाला, इनमें कभी भी आईएनजी नहीं लगाते। इसका मतलब अगर मैं आपसे कहूं he is knowing me, knowing me, तो यहां पर आईएनजी गलत है। अब ये is M R के संग आईएनजी लगा हुआ है, तो ये कौन सा टेंस है भैया? ये है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। कंटिन्यूअस का मतलब आईएनजी और is M R है तो प्रेजेंट, लेकिन जब हम आईएनजी हटाएंगे तो कंटिन्यूअस हटा देंगे, तो प्रेजेंट इनडेफिनिट बना दो इसका। क्या बनाओ? प्रेजेंट इनडेफिनिट। तो ही, क्योंकि एक वचन है, नोज मी, क्लियर। तो यहां पर भी वही है, तो यहां पर is M R I N G हटाएंगे तो ये हो जाएगा ही आउंस। वो बहुत अमीर व्यक्ति है और बहुत सारी बिल्डिंग्स बॉम्बे में वो रखता है या उसकी हैं। ये वाला रूल भी आपका कंप्लीट, ठीक है, इसको इतना ही रखते हैं।